हेलो, मेरा नाम है चंद्रहास, Study Smart में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे आज जो IBPS PO Prelims के एग्ज़ाम हुए उनकी सभी शिफ्ट में क्या-क्या क्वेश्चंस आए थे, कैसा डिफ़िकल्टी लेवल था, आपको जानने को मिलेगा, क्योंकि इसके आधार पर ही आप अपनी SBI PO Prelims की जो तैयारी है वो करेंगे कि क्या क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं और लेवल कैसा है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं फर्स्ट शिफ्ट से। आप देख रहे होंगे तीनों सेक्शंस के यहाँ पे लिखे गए हैं। मिसिंग नंबर सीरीज आई थी, चार क्वेश्चंस आपके आसान थे, एक आध क्वेश्चन फंसने वाले थे। क्वाड्रेटिक क्वेश्चन आपका ठीक ठाक जैसे पूछा जाता है वैसे ही था। कुछ बच्चे कहते हैं कि क्वाड्रेटिक क्वेश्चन थोड़ा जो नंबर थे वो बड़े-बड़े दे दिए जाते हैं, कब कभी कभार ऐसा होता है। केसलेट आपका पूछा गया था, table DI, double pie chart और बाकी के बचे अर्थमेटिक के सवाल। तो तीन डीआईज पूछी गई थी और ये देखा जा रहा है कि पूरी जो दिन भर की शिफ्ट है सब में तीन डीआईज पूछी गई हैं। और यहाँ पे आप एक चीज़ अगर देखेंगे कि कहीं-कहीं पे आपका मिसिंग नंबर सीरीज पूछा जाएगा, कहीं-कहीं पे अप्रॉक्सीमेशन पूछा जा रहा है, तो वहाँ पे नंबर सीरीज नहीं है। अगर हम रीजनिंग की बात करें तो इस बार का जो सेट है, जैसे पिछले साल का था कि सिलोजिज्म आ रहा था ज़्यादा नंबर का, या फिर सिलोजिज्म आ ही नहीं रहा था, इनइक्वलिटी आ रहा था, तो इस बार के हर एक शिफ्ट में सिलोजिज्म और इनइक्वलिटी पूछा गया। ब्लड रिलेशन पूछा गया, जो कि आपका फैमिली ट्री जो आपका बनता है कुछ उसी बेस्ड पे आपका था। फ्लैट एंड फ्लोर के सवाल थे वेरिएबल के साथ, हर एक पजल केवल जो सिटिंग अरेंजमेंट है उसको छोड़ करके वेरिएबल के साथ था। इसीलिए जो बिना वेरिएबल का पजल आता है, फ्लैट एंड फ्लोर का आएगा तो मान लीजिए आठ फ्लोर का होगा, नौ फ्लोर का होगा, लेकिन ये जो आपके सवाल हैं ये पाँच पर्सन्स या पाँच फ्लोर के आपके सवाल पूछे गए थे, मतलब ऐसे। सर्कुलर की बात करें तो आठ पर्सन्स यहाँ पे सिटिंग थे, कोई वेरिएबल नहीं था, चार इनसाइड और चार आउटसाइड, ये गिवन था कि आपको ऐसे बैठाना है। लीनियर में नाइन पर्सन्स का सवाल था, नॉर्थ फेसिंग थे सारे के सारे, एक ईयर बेस्ड सवाल था जिसमें वेरिएबल भी आपका इंक्लूड था। बाकी मिसलेनियस के आपके सवाल थे, जैसे ऑर्डर एंड रैंकिंग के सवाल हो गए, मीनिंगफुल वर्ड बनाने के सवाल हो गए, ऑड वन आउट के सवाल हो गए, तो वो मिसलेनियस के सवाल थे। मिसलेनियस इसलिए लिखा है क्योंकि कई सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज रहते हैं कौन सा आया था कौन सा नहीं। मिसलेनियस आप जानते हैं। डायरेक्ट डिस्टेंस और डायरेक्शन का सवाल इसमें नहीं पूछा गया था, कोडिंग डिकोडिंग का सवाल नहीं पूछा गया था, तो वो मिसलेनियस में इंक्लूडेड नहीं है। अगर इंग्लिश की बात करें तो आरसी पूछी गई थी ग्लोबल वार्मिंग के ऊपर, डबल फिलर्स थे, फ्रेज रिप्लेसमेंट, सेंटेंस करेक्शन, कि सेंटेंस में कुछ करेक्शन नीडेड है कि नहीं नीडेड है, ऐसा करके, पैराजम्बल और वर्ड स्वैप के आपके क्वेश्चन थे। इंग्लिश आपका एकदम वैसे ही पूछा जा रहा है जैसे हमेशा पूछा जा रहा है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो जो क्वांट है वो आपका कह सकते हैं मॉडरेट लेवल का सवाल था, ईजी टू कुछ आपके जैसे मिसिंग नंबर वगैरह हो गए, ईजी थे, मॉडरेट लेवल का आपका सवाल था। रीजनिंग में आपका जो ये पजल वाला सेक्शन है, जैसे पिछले साल तक थोड़ा आसान होते थे पजल, दो तीन पजल आपके चार होते थे तो ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ नहीं बनती थी। यहाँ पे थोड़ा सा चैलेंजिंग यहाँ पे था रीजनिंग, तो ये भी हम मॉडरेट की ही इसको रैंकिंग देंगे। इंग्लिश आपका एज इट इज़ था, जैसे हमेशा पूछा जाता है। मॉडरेट अगर आपकी इंग्लिश अच्छी है तो आपको आसान लगेगा, मतलब आपकी इंग्लिश अगर कमज़ोर है तो कठिन लगेगा। अगर हम बात करें सेकेंड शिफ्ट की, तो यहाँ पे जो क्वांट था आप देखेंगे, जो मैं आपको कह रहा था, यहाँ पे अप्रॉक्सीमेशन पूछा गया था, क्वाड्रेटिक क्वेश्चन था। यहाँ पे नंबर सीरीज का कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया था। तो यहाँ पे ऐसा समझ के चलिए कि आपके सामने तीन सेट हैं, एक है नंबर सीरीज का, एक है क्वाड्रेटिक क्वेश्चन का और एक है आपका अप्रॉक्सीमेशन या सिंप्लीफिकेशन, जो भी कह लीजिए। इनमें से कोई दो ही पूछा जा रहा है, दो सेट कोई पकड़ करके पांच पांच क्वेश्चंस पूछ लिए जा रहे हैं। केसलेट यहाँ भी पूछा गया था आपका, टेबल डीआई पूछा गया था, बार ग्राफ था आपका, बार ग्राफ आपका व्हीकल के मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर था कि व्हीकल बनाई जा रही है, two wheeler four wheeler sold करी जा रही है, अनसोल्ड का डेटा आपको निकालना था, बाकी आपका अर्थमेटिक पूछा गया था। तो ये आपका क्वांट, वैसे ही तीन डीआईज यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी, दस आपके लगभग अर्थमेटिक के क्वेश्चन, पाँच पाँच ये। रीजनिंग की बात करें तो फिर से syllogism, inequality, blood relation same वैसा फर्स्ट शिफ्ट की तरह। यहाँ पे फ्लैट एंड फ्लोर का सवाल था वेरिएबल के साथ, फाइव क्रॉस टू की आपका मतलब पांच फ्लोर थे और दो फ्लैट थे यहाँ पे, वैसा सवाल था। लीनियर में सवाल आया था सात पर्सन्स का, नॉर्थ साउथ फेसिंग कुछ दिया नहीं था, क्या मत ये बताया गया था कुछ नॉर्थ हैं कुछ साउथ हैं। और यहाँ पे जो बच्चों ने किया उसमें बताया गया कि केवल एक ही पर्सन साउथ आया था, बाकी छः के छः नॉर्थ थे। जैसा हम हमेशा प्रैक्टिस क्लास में भी कहते हैं कि सम दिया गया जिसका मतलब जरूरी नहीं कि चार ही हो या पाँच और तीन ही हो, पाँच दो ही हो, ऐसा नहीं है, ऐसा भी हो सकता है, वही हुआ। ईयर बेस्ड की बात करें, यहाँ पे ईयर बेस्ड एक पजल था, वेरिएबल के साथ था। अनसर्टेन का एक पजल यहाँ पे आया था जिसको कहा जा रहा है कि आसान था, जनरली अनसर्टेन इतना आसान नहीं होता, लेकिन ये बच्चों ने जो किया वो लीनियर पजल था आपका, लीनियर सिटिंग या फेसिंग ऐसा कह लीजिए, वो आसान था। फिर एक अरेंजमेंट पजल आया था जिसमें कुछ अरेंजमेंट करना था, पर्सनस थे उनके साथ कुछ चीज़ों को अरेंज करना था वैसे सा। बाकी आपका मिसलेनियस में जो आपके one word substitution, sorry odd one out के सवाल या फिर मीनिंगफुल वर्ड के सवाल, वो सब आपके पूछे गए थे। इंग्लिश आपका आरसी पूछा गया था, डबल फिलर, फ्रेज रिप्लेसमेंट, यहाँ पे एरर डिटेक्शन था सेंटेंस करेक्शन की जगह पे, पैराजम्बल और वर्ड स्वैप ऐसा ही था। पैराजम्बल कहा जा रहा था कि आसान था, आसानी से हो गया था। अगर हम बात करें थर्ड शिफ्ट की, तो यहाँ पे अप्रॉक्सीमेशन और रॉन्ग नंबर सीरीज पूछी गई थी। अभी तक जैसे मिसिंग नंबर सीरीज थी पहले शिफ्ट में, यहाँ पे रॉन्ग नंबर सीरीज थी। एक क्वेश्चन इसमें क्यू वन क्यू टू वाला था, क्वांटिटी कंपैरिजन का आपका सवाल था। केसलेट का सवाल पूछा गया था, लाइन ग्राफ था यहाँ पे, टेबल डीआई था, फिर आपका अर्थमेटिक था। तो आप देख रहे हैं कि केसलेट आपका लगभग हर एक शिफ्ट में पूछा गया है। अब केसलेट में भी आपका क्या है कि वो वेन डायग्राम के ऊपर हो सकता है, टेबल के ऊपर हो सकता है, डिपेंड करेगा कैसा सवाल आ रहा है। जनरली बच्चे इसको शुरुआत में अवॉइड ही कर देते हैं। लाइन ग्राफ, टेबल डीआई आप देख रहे हैं पूछा जा रहा है, टेबल डीआई भी आपका लगभग हर एक शिफ्ट में है। Line graph, bar graph, double pie chart, इनमें ही आपका जो खेल चल रहा है वो चल रहा है।
रीजनिंग की अगर हम बात करें तो यहाँ पे syllogism, blood relation, distance, direction का यहाँ पे सवाल था थर्ड शिफ्ट में, एक या दो क्वेश्चन आपके पूछे गए थे। इसमें डेजिग्नेशन बेस्ड पजल था। अब ये ध्यान रखिए, बहुत सारे बच्चे सोचेंगे कि फ्लैट एंड फ्लोर नहीं था, पर डेजिग्नेशन फ्लैट एंड फ्लोर में कोई डिफरेंस नहीं होता है, बहुत मामूली सा डेजिग्नेशन बेस्ड पजल था। एक सवाल था इसका मंथ एंड डेट बेस्ड, जिसमें मंथ दी पाँच, चार पाँच मंथ थे और दो डेट थी जो सवाल दिया जाता है। अनसर्टेन का एक सवाल था लीनियर का। एक सवाल था आपका मंथ बेस्ड और वेरिएबल के साथ कि चार पाँच मंथ दिए थे उसके साथ कुछ वेरिएबल थे, उसमें डेट नहीं थी। सर्कुलर सेटिंग का भी यहाँ पे सवाल था, बाकी मिसलेनियस के आपके सवाल थे। तो यहाँ पे पजल की संख्या आप देखेंगे तो एक दो तीन चार पाँच पजल्स पूछे गए थे थर्ड शिफ्ट में। इंग्लिश की बात करें तो आरसी पूछा गया था एआई के ऊपर, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, क्लोज टेस्ट यहाँ पे था, फ्रेज रिप्लेसमेंट था, एरर डिटेक्शन और पैराजम्बल के सवाल यहाँ पे पूछे गए थे। तो ये आपके जो सवाल पूछे गए थे वो तीन आपके सेट के सवाल थे। चौथी शिफ्ट जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो उसके रिव्यू कुछ आ रहे हैं। चौथी शिफ्ट लगभग आपकी थर्ड शिफ्ट की तरह ही थी, बस थोड़ा सा डिफरेंस ये था कि जो रीजनिंग में आपका यहाँ पे आप एक चीज़ नोटिस किए होंगे, तीन शिफ्ट में कोडिंग डिकोडिंग नहीं पूछा गया था, तो फोर्थ शिफ्ट में कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था। तो ये कुछ ऐसे मतलब ये समझ के रखिए कि जो पहली तीन शिफ्ट में जो जो नहीं था वो यहाँ पे चौथे शिफ्ट में लगा के रखा गया था। इसीलिए कहा जाता है कि जो आप रिव्यू देख रहे हैं उस पर ऐसा कोई नहीं कि आपके शिफ्ट में वही आएगा, ऐसा भरोसा करके नहीं जाना चाहिए। तो ऐसे ही कुछ थोड़े बहुत बदलाव थे, लगभग थर्ड शिफ्ट की तरह ही था। चौथी शिफ्ट को हमेशा टफ माना जाता है। बाकी ये तो जो एक्सपीरियंस आप लोगों ने किया उसके बेस्ड पे ये रिव्यू है। आपने अगर एग्ज़ाम दिया है इन तीन शिफ्ट या चार शिफ्ट में, तो अगर आपको इसमें कुछ लग रहा है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, बाकी बच्चों को भी हेल्प मिलेगी क्या पूछा गया था, कुछ मिस रह मिसिंग हो गया हो तो वो भी समझ में आएगा। अगर बात करें पूरे दिन की, तो पूरे दिन का जो आपका सेट था वो आपका मॉडरेट ही था, जिसमें क्वांट को कह सकते हैं कि थोड़ा सा लेंदी था, मतलब जो जैसे आपका लाइन ग्राफ था, टेबल डीआई आपका पूछा गया था, टेबल डीआई में भी कहीं कहीं पे आपका मिसिंग नंबर आपका ऐसा दे दिया गया। तो कुछ बच्चे से जैसे डबल पाई चार्ट वाले में कह रहे थे कुछ जगह पे वैल्यू दी थी, कहीं पे नहीं दी थी, तो ऐसे आपका कुछ था। यहाँ पे सबसे आश्चर्यजनक बात यह थी कि इस बार की जो रीजनिंग है वो काफ़ी अच्छी लेवल की पूछी गई थी। हमेशा रीजनिंग प्रीलिम्स में बहुत अच्छी लेवल की नहीं पूछी जा रही थी, पिछले साल तक भी देखा गया था। इस बार की रीजनिंग काफ़ी अच्छी थी, तो रीजनिंग का भी पेपर आपका मॉडरेट ही आपका रहा था। तो पेपर पूरा आपका मॉडरेट था, ईजी तो नहीं कह सकते हैं, मॉडरेट ही था। जैसे जैसे शिफ्ट आगे बढ़ी थोड़ा और मॉडरेट ही होता चला गया है। तो ये आपका पूरा रिव्यू है। तो अगर आपने आज एग्ज़ाम दिया है तो कमेंट करके नीचे अपने अटेम्प्ट भी ज़रूर बताएंगे शिफ्ट के साथ कि आपने कितने अटेम्प्ट किए हैं, आपके शिफ्ट कौन सी थी, जिसके आधार पे कल मैं आपको सुबह एक वीडियो दूंगा जिसमें आपको एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ होगा इस बार का उसके बारे में आइडिया लगेगा कि कितने अटेम्प्ट अगर आपने किए हैं और आपके अटेम्प्ट अगर सही हैं तो आप मेंस की तैयारी शुरू कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। सभी लोगों को बाय।